यमुनोत्री धाम पैदल मार्ग जानकी चट्टी से दो किलोमीटर आगे बड़ेली घाट पर यात्रियों की आवाजाही वाला मार्ग क्षतिग्रस्त है। यात्रियों को दूसरे मार्ग से भेजा जा रहा है। वहीं मार्ग काफी पतला और संकरा है। इस मार्ग पर यात्रियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और इस रास्ते पर घोड़े, खच्चर, डंडी कंडी भी चल रही है, जिससे कि मार्ग पर धीरे धीरे यात्रियों की संख्या में बढ़ोतरी भी हो रही है। मार्ग की क्षतिग्रस्त होने से यात्रियों को बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। राज्य आंदोलनकारियों को क्षैतिज आरक्षण का शासन आदेश निरस्त होने के बाद अब हाईकोर्ट नैनीताल ने राज्य की सेवाओं में राज्य मूल की महिलाओं को मिलने वाली 30 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण पर रोक का आदेश पारित कर दिया। कोर्ट के इस अहम आदेश से राज्य सरकार की सियासी मुश्किलें बढ़ गई हैं। प्रचंड बहुमत के बाद फिर से मुख्यमंत्री बने पुष्कर सिंह धामी के सामने राज्य की असीमता से जुड़ी बड़ी सियासी चुनौती खड़ी हो गई है और इस मामले में विपक्ष तो सरकार को घेरेगा ही, युवा भी इंटरनेट मीडिया के माध्यम से सरकार पर इस रोक को हटाने का दबाव बढ़ाएँगे। उधर राज्याधीन सेवाओं में Uttarakhand मूल की महिलाओं को 30 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण देने के शासनादेश पर नैनीताल हाईकोर्ट ने रोक लगा दी, जिसमें मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि इस मामले की पुरजोर पैरवी की जाएगी।